प्रदेश भाजपा अनुसूचित जनजाती मोचा के प्रदेश अध्यक्ष जुआहर ठाको ने कहा कि कोरोना काल में केंद्री अवा प्रदेश नरतितों ने आवाहन किया है कि घर से भी पाती की सेवा और संगठन के लिए कारे करना है और घर से पाती को चलाना है उन्होंने कहा कि कोरोना काल में भी भाजपा ने वर्चूल मेटिंग की है जुआहर ठाको ने कहा कि सरकार के साथ साथ भाजपा अनुसूचित जनजाती मोचा का भी फरजय की जनता की दुख तकलीफों को दूर किया जाए धरमशाला में आयोजित भाजपा अनुसूचित जनजाती मोचा की बैठक की अध्यक्षता करने के उपरांत पत्रकारों से बातचीत में प्रदेश भाजपा अनुसूचित जनजाती मोचा के प्रदेश अध्यक्ष जवाहा ठाको ने कहा कि जनजातीय लोगों के साथ उन्होंने कहा कि धरमशाला में आयोजित बैठक भाजपा के मिशन रिपीट के लिए मील का पत्थर साबित होगी। जनता को पार्टियों, कारे करताओं और नेताओं की आवशक्ता थी उस समय विपक्ष के नेता घरों में सोए रहे और वर्तमान में विपक्ष द्वारा भ्रामक प्रचार किया जा रहा है जिसका जवाब भी विपक्ष को देने की योजना बैठक के दोरान बनाई गई हैं। केबल भारतिय जनता पार्टी ऐसा एक संगठन था जो जब महामारी के दोर से गुजर रहे थी। फिर भी हमारे केंदर नित्युत्यों ने और परदेश के नित्युत्यों ने आववान किया कि घर से भी पार्टी सेवा और संगठन करना है और घर से पार्टी को चलाना आपने देखा होगा महामारी के दोर में भी भारतिय जनता पार्टी ने बर्चुल मीटिंगें की और हर कारे करता को संदेश दिया कि पार्टी सत्ता में है केंदर में भी सत्ता में है और हिमाचल में सत्ता में है। इसलिए हमारा फर्ज है कि लोगों के दुखदत में हो हर चाहे जनजात्य मोर्चाओं का हो चाहे भाजपा का कार्य करता हो हर अब शक्ता जिस कार्य करतों को पड़ी जिस व्यक्ति को पड़ी का भाजपा वहां पहुंची है अब उस दोर से हम आगे निकले हैं तो पार्टी का जो एक निर्ने था कि भई पार्टी को अब बहार इस मिशन रिपीट के लिए नीव का पत्थर साबित होगी आज यहां पुले छे महिने का एक मुरोड में बना है कि कैसे भारत्य जन्ता पार्टी को दुवारा से 2022 में सत्ता में ले आना है और उसमें जन्जात्य मोर्चा की क्या भूमिका रहेगी उसके बारे में जहां हमारी सिटी चैनल के लिए धरमशाला से निर्पजीत निपी की रिपोर्ट